सो हेलो, मेरा नाम है अभिषेक और स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे इस खूबसूरत से प्यारे से चैनल पे जिसका नाम है jr college. तो यार कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग एकदम बढ़िया होंगे, आप लोग की पढ़ाई एकदम बढ़िया चल रही होगी, सही है। तो जैसा कि आपको पता है कि इस चैनल के ऊपर हम लोग ने एक नया और एक फ्रेश बैच शुरू किया हुआ हमारे इलेवेंथ और ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के बच्चों के लिए, सही बात है, ठीक है, जिसमें हम आप लोग को सारे के सारे सब्जेक्ट्स लेसन वाइज पढ़ा रहे हैं, सही है। मैं आप लोग को पढ़ा रहा हूँ बायोलॉजी एज अ सब्जेक्ट और ट्वेल्थ के बायोलॉजी का हम लोग ने स्टार्ट कर दिया था बच्चों हमारा नाइन्थ लेसन जिसका नाम है control and Co Ordination, ठीक है। Control and Co Ordination चल रहा था हमारा, जिसपे तीन लेक्चर मैंने ऑलरेडी डाल दिया है, तीन लेक्चर आप लोग ने देख लिया होगा and this is the lecture number four, सही है। अगर आप लोग शुरू से देखोगे तो आपको चीजें ज्यादा बेटर तरीके से समझ में आएंगी, सही है। और जो लेक्चर नंबर थ्री था बच्चों, उसमें मैंने आप लोग का डी डिफरेंशिएशन, री डिफरेंशिएशन जो बहुत ही ज्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है वो मैंने करा दिया था, सही है। वो बहुत अच्छे तरीके से समझाया था मैंने आप लोग को। तो अगर आप लोग ने नहीं देखा है तो एक बार जरूर से जाकर उस लेक्चर को देख लेना, सही बात है, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं लेक्चर नंबर फोर। आज हम लोग प्राइमरीली बात करेंगे बच्चों साइनैप्स के बारे में कि साइनैप्स क्या होता है, साइनेप्टिक क्लेफ्ट क्या होता है, साइनेप्टिक वेसल्स क्या होती है, सब के बारे में आज हम लोग राज खोलेंगे, पर्दा उठाने वाले हैं हर चीज के बारे में, सही है। सो I hope आप लोग को मजा आएगा आज के इस लेक्चर में, ठीक है। वीडियो को लाइक जरूर से कर देना अभी से, सही है, अभी से वीडियो को लाइक जरूर कर दो क्योंकि मुझे पता है कि वीडियो बहुत अच्छी होने वाली है, सही है, आप लोगों को सब समझ में आने वाला है। तो लाइक जरूर से कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दो, सही है, और बेल आइकन को भी ऑल पे सेट कर दो सब्सक्राइब करने के साथ साथ, सही है, ताकि सारी के सारी नोटिफिकेशन हम जो भी वीडियो अपलोड करें उसकी आपके फोन पर आती रहे, सही है, चलेगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का ये लेक्चर। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आपको एक बात बता दूं कि आपने अगर हमारा jrtutorials का एप्लीकेशन नहीं डाउनलोड किया है तो डाउनलोड कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है, हर लेक्चर में मैंने आप लोगों को बताया है। और तो और अगर आप लोग मुझसे कनेक्ट होना चाहते हैं, मुझसे बातें करना चाहते हैं, कोई डाउट पूछना चाहते हैं, कोई फीडबैक देना चाहते हैं, तो आप आ सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पे, सही है, ये मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट है। बहुत सारे बच्चे वहां पे अपना डाउट क्लियर करवाते हैं, उनको कोई फीड, उनको कोई मतलब पर्सनल प्रॉब्लम होती है वो भी मुझसे शेयर कर सकते हैं, सही है। तो ये सारी चीजें आप मेरे इंस्टाग्राम पे आके मुझसे बातें कर सकते हैं, ये मेरे इंस्टाग्राम की आईडी है, समझ में आई बात, ठीक है। आ जाना यहाँ पे, बात कर लेंगे हम लोग अगर कोई आपको कोई डाउट होगा तो, समझ में आई बात, ठीक है। तो चलो चालू करते हैं आज का ये लेक्चर। देखो लेक्चर स्टार्ट किया था हम लोग ने और हम लोग ने बात कर रहे थे नर्व इंपल्स के बारे में, ठीक है। नर्व इंपल्स कैसे ट्रैवल होता है एक जगह से दूसरी जगह। मैंने आप लोग को एग्जांपल दिया था ना कि मान लो मेरे हाथ पे कोई कॉकरोच बैठ गया, सही है, मेरे हाथ पे अगर कोई कॉकरोच बैठ गया तो वो मेरे ब्रेन को कैसे पता चलेगा, कैसे मेरे हाथ को जो सेंस है वो कैसे मेरे ब्रेन तक पहुंचेगा, इस चीज को हम लोग कह रहे थे नर्व इंपल्स। आपका नर्व इंपल्स जनरेट करेगा और उसको एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन, दूसरे न्यूरॉन से तीसरे न्यूरॉन क्या करेगा, ट्रांसफर करेगा, सही बात है, यही चीज होने वाली है। तो बच्चों ध्यान से सुनेंगे, अभी तक हम लोग ने इतना पढ़ा है, अभी हम लोग बात करने वाले हैं बच्चों साइनेप्स के बारे में कि आखिरकार साइनेप्स होता क्या है, साइनेप्स के अंदर कौन कौन सी चीजें होती हैं, ठीक है। तो याद करो लास्ट वाले लेक्चर को, अगर आप लोग ने लास्ट वाला लेक्चर देखा है तो आपको चीजें बहुत बेहतरीन तरीके से समझ में आएंगी, सब कुछ समझ में आएगा, ठीक है। नहीं देखा तो कोई बात नहीं, ये लेक्चर पहले कंटिन्यू करो, उसके बाद वो लेक्चर देख लेना, जरूर से देखना, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। देखो हम लोग ने देखा है, हम लोग ने पढ़ा है बच्चों कि एक न्यूरॉन है, मान लो मान लो this is the neuron, ये इसकी डेंड्राइट्स है, ये इसका सेल बॉडी वाला पार्ट है, सही है, और यहां से इसका एक्सॉन निकला हुआ है और यहां से यहां से इसके एक्सॉन्स की टर्मिनल है, सही बात है। कुछ ऐसा सा स्ट्रक्चर है हमारे पूरे के पूरे न्यूरॉन का। अब मैंने आपको बताया था कल हम लोग ने क्या कहानी पढ़ी थी, हम लोग ने कहानी पढ़ी थी कि मान लो यहाँ पे कोई एक कॉकरोच आकर बैठ गया, सही है, यहाँ पे कोई कॉकरोच आकर बैठ गया तो इसका नर्व इंपल्स कैसे इस जगह से यहां तक ट्रांसफर होगा। मैंने आपको बताया था ना कि कुछ गेटेड चैनल्स होते थे, कुछ चैनल्स होते थे, सही है। मैंने आपको बताया था यहां पर मैकेनिकल गेटेड चैनल होते थे, तो जैसे ही वो कॉकरोच आपके हाथ पे बैठता था तो वो मैकेनिकल गेटेड चैनल उस कॉकरोच की फोर्स की वजह से खुल जाते थे, सही है, जिसकी वजह से यहां पर बहुत सारा सोडियम एंटर कर जाता था। मैंने आपको बताया था बहुत सारा सोडियम इसके अंदर एंटर कर जाता था। अब जैसे इसके अंदर सोडियम एंटर करता था इसके अंदर डीपोलराइजेशन हो जाती थी, माफ करना, इसके अंदर डीपोलराइजेशन हम लोग को देखने के लिए मिलती थी जैसे इसके अंदर सोडियम एंटर होता था, सही है। और ये सोडियम एक जगह से दूसरी जगह ट्रेवल हो रहा था, सही है, यहां से यहां पूरा ट्रेवल हो रहा था, डीपोलराइजेशन रिपोलराइजेशन हो रही थी यहाँ पे, सही बात है। <coughs> अब देखो मैंने आपको बताया था कि जैसे ही आपका ये सोडियम यहां पे पहुंचता है, जैसे यहां पे सोडियम आपका पहुंचता है तो यहां पे बच्चों एक चैनल लगा हुआ रहता है जिसको मैंने बोला था कैल्शियम वोल्टेज गेटेड चैनल, ठीक है। ये क्या होता है, it is a calcium voltage gated channel, सही है। मैंने आपको बताया था चैनल्स जो होते हैं वो बहुत ही ज्यादा स्पेसिफिक होते हैं, हर आयन के अलग अलग चैनल्स हमारे बॉडी में हम लोग को देखने के लिए मिलते हैं। तो अगर मैं इसकी बात करूं बच्चों, कैल्शियम वोल्टेज गेटेड चैनल की बात करूं, तो जब यहां पे जब यहां पे वोल्टेज डिफरेंस देखने के लिए मिलेगा, जब यहां पे पोटेंशियल डिफरेंस देखने के लिए मिलेगा, उस टाइम पे ये चैनल खुल जाएंगे, जो गेटेड चैनल है इनका दरवाजा क्या हो जाएगा, ओपन हो जाएगा। और यहां से कौन एंटर करेगा, यहां से एंटर करेगा बच्चों कैल्शियम। क्यों? Because it is a calcium voltage gated channel, सही है। तो यहां से बहुत ज्यादा अमाउंट में, बहुत ज्यादा अमाउंट में कौन एंटर करने लगेगा, आपका कैल्शियम एंटर करने लगेगा, ठीक है। बहुत ज्यादा अमाउंट में यहां से कैल्शियम एंटर करने लगता है, सही है। उसके बाद बच्चों लेक्चर नंबर वन या लेक्चर नंबर टू में बच्चों मैंने आप लोगों को ये डायग्राम दिखाया था, ये वाला डायग्राम याद है? किस किस बच्चे को याद है? मैंने आप लोगों को ये डायग्राम दिखाया था और इस डायग्राम में बच्चों ये जो आपकी लास्ट वाले जो एक्सॉन की टर्मिनल थी वहां पे मैंने बताया था कुछ इस इस तरीके के यहाँ पे कुछ बैग्स लगे होते हैं, दिख रहा है, यहाँ पे कुछ ऐसे बैग भरे हुए रहते हैं, इन बैग्स को हम लोग साइनेप्टिक वेसल्स कहते थे, सही बात है। तो यही चीज यहाँ पे भी बना ले, यहाँ पे मान लो कुछ कुछ साइनेप्टिक वेसल्स पड़े हुए, these are the these are the साइनेप्टिक वेसल्स, ठीक है। ये क्या है हमारे साइनेप्टिक वेसल्स हैं। साइनेप्टिक वेसल्स के अंदर क्या भरा हुआ है? साइनेप्टिक वेसल्स के अंदर भरा हुआ है बच्चों एक केमिकल है, जिस केमिकल को हम लोग कहते हैं न्यूरोट्रांसमीटर, ठीक है। एक केमिकल भरा हुआ है इस साइनेप्टिक वेसल्स के अंदर, इस साइनेप्टिक वेसल्स के अंदर एक केमिकल भरा हुआ है। इस केमिकल को हम लोग क्या बोलते हैं? It is a neurotransmitter, सही है। It is a neurotransmitter, it is a one form of chemical. अब जैसे ही आपका कैल्शियम यहां से अंदर घुसा, ये कैल्शियम क्या करेगा? ये कैल्शियम बच्चों इसको पुश करेगा, ठीक है। ये जो आपका साइनेप्टिक वेसल्स हैं, इन साइनेप्टिक वेसल्स को पुश करेगा और इनको एकदम एज पे लेकर जाकर ढकेल देगा। कहां लेकर चले जाएगा इसको? यहां पे एकदम एज पे लाके ढकेल देगा, मतलब यहां पे आ जाएंगे, यहाँ पे, ठीक है ना, यहाँ पे आ जाएंगे। और जैसे ही यहाँ पर आए, इसके अंदर से जितने भी आपके न्यूरोट्रांसमीटर थे ना, वो इस खाली से स्पेस में रिलीज हो गए। यहाँ पे ये जो खाली सा स्पेस है, इस खाली से स्पेस में आपके न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज हो गया। What are these? These are the neurotransmitter, ठीक है, एम ई है न्यूरोट्रांसमीटर। न्यूरोट्रांसमीटर क्या है? It is a chemical, it is a form of a chemical. समझ में आई बात? ठीक है, मतलब एक आपके एक आपके न्यूरॉन ने यहां से न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज कर दिया। अब जहां से भी आपका न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज हुआ है, इसके जस्ट आगे आपका दूसरा न्यूरॉन पड़ा हुआ है, इसके जस्ट आगे आपका दूसरा न्यूरॉन पड़ा हुआ है। तो यहां पे दूसरे न्यूरॉन्स के डेंड्राइट्स है बच्चों, देख रहे हो, यहाँ पे ऐसे दूसरे न्यूरॉन्स की क्या है, ऐसे डेंड्राइट्स लगे हुए हैं, समझ रहे हो, यहाँ पे ऐसे दूसरे न्यूरॉन्स के डेंड्राइट्स लगे हुए हैं। अब इन डेंड्राइट्स पर एक रिसेप्टर लगा हुआ होगा, ठीक है। इन डेंड्राइट्स पर बच्चों यहाँ पर ऐसे कुछ रिसेप्टर्स लगे हुए होते हैं, जिन रिसेप्टर्स पर आपके ये केमिकल्स जाकर बाइंड हो जाते हैं, समझ रहे हो, इन रिसेप्टर्स पर आपके केमिकल्स जाकर बाइंड हो जाते हैं, समझ रहे हो। These are the receptors for neurotransmitter, लिख दें यहाँ पे, these are the receptor for neurotransmitter. सही बात है, सही बात है। अब बच्चों जैसे ही यहां से न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज हुआ, ठीक है, यहां से जैसे ही आपका न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज हुआ, वो तुरंत जाकर इन रिसेप्टर्स के ऊपर बाइंड कर जाएगा, ठीक है। जो भी आपका न्यूरोट्रांसमीटर है वो तुरंत जाकर इन रिसेप्टर्स के ऊपर क्या कर जाएगा, बाइंड कर जाएगा। अब बताओ मुझे एक बात बताओ, मैंने जब आप लोग को चैनल्स के बारे में पढ़ाना सिखाया था, ठीक है, मैंने जब आप लोग को चैनल्स के बारे में पढ़ाना सिखाया था तो मैंने एक बात की थी एक चैनल की, जिसका नाम क्या था, जिसका नाम था ligand gated channel, ligand gated channel या फिर लाइगेंड गेटेड चैनल मैंने कहा था। और मैंने उसके एक्सप्लेनेशन में आपको यह बताया था कि जब भी कोई केमिकल आकर अटैच होता है तब आपका लिगेंड गेटेड चैनल एक्टिवेट होता है, ठीक है। जब भी कोई आपका केमिकल आकर अटैक होता है, अटैच होता है, अटैक नहीं, कोई भी आपका केमिकल आकर अटैच होगा तब क्या वहां पे क्या एक्टिव होगा, that is ligand gated channel. अब जहां जहां पर आपके ये रिसेप्टर्स लगे हुए हैं, इन रिसेप्टर्स के बाजू में ही, यहीं यहीं पर, ठीक है, इन रिसेप्टर्स के बाजू में ही क्या लगा हुआ है, आपका न्यूरो, आपका लिगेंड गेटेड चैनल लगा हुआ है। समझ में आ रही बात, ठीक है। कौन लगा है, आपका लिगेंड गेटेड चैनल यहाँ पे अटैच होगा। समझ में आई बात, ठीक है। लाइगेंड गेटेड चैनल कहां पे प्रेजेंट होंगे, आपके ये बाजू वाले नेफ्रॉन न्यूरॉन पे प्रेजेंट होंगे, सही बात है। अब होगा क्या, देखो ध्यान से, ध्यान से देखेंगे अभी, ये जितने भी न्यूरो रिसेप्टर हैं, ठीक है, जितने भी न्यूरो रिसेप्टर हैं, ये जाकर इस न्यूरोट्रांसमीटर है, सॉरी, ये जाकर इस रिसेप्टर के ऊपर बाइंड हो जाएगा। ये जाकर कहां बाइंड हो जाएगा बच्चों, इन रिसेप्टर्स के ऊपर यहां पर फटाक से जाके ये बाइंड हो जाएगा। जैसे ही केमिकल्स अटैच होंगे इस रिसेप्टर के ऊपर, यहां पे एक चैनल ओपन हो जाती है जिसका नाम मैंने अभी लिया था, जिसका नाम है बच्चों लिगेंड गेटेड चैनल या फिर लाइगेंड गेटेड चैनल, जैसा आप प्रोनाउंस करना चाहो, सही है। तो यहां पे मान लो this is the ligand gated channel, सही है। तो लाइगेंड गेटेड चैनल यहां पे प्रेजेंट है। सो लिख दे कहीं पे इसका नाम, कहां लिखे, यहां लिख देते, it is a ligand gated channel. ये सब मैंने ऑलरेडी आप लोग को पढ़ाया है, लास्ट वाले लेक्चर में पढ़ाया था शायद मैंने, सही है। तो it is the ligand gated channel. कौन सा लाइगेंड गेटेड चैनल है, it is the sodium ligand gated channel. तो जैसे ही यहां से आपका लाइगेंड गेटेड चैनल ओपन होगा बच्चों, बहुत सारा सोडियम अंदर जाने लगेगा। क्यों अंदर जाने लगेगा? क्योंकि एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में सोडियम ज्यादा है, सेल के बाहर सोडियम ज्यादा है और सेल के अंदर सोडियम कम है, सही बात है। तो कभी भी कोई भी चीज हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन जाएगी, सही है। बाहर सोडियम ज्यादा है, बाहर बहुत सारा सोडियम है, बहुत सारा सोडियम है, समझ रहे हो, बहुत सारा सोडियम बाहर ज्यादा है, तो इसीलिए आपका जो सोडियम है वो बाहर से अंदर की तरफ मूव करने लगेगा। अब सेम कहानी रिपीट होगी, जैसे ही आपका सेल, सॉरी, जैसे ही आपका सोडियम अंदर की तरफ मूव करेगा, वापस यहाँ पे डीपोलराइजेशन, रिपोलराइजेशन, वही चीजें शुरू हो जाएंगी। समझ में आई बात, ठीक है। सो ये आपका हल्का सा कंसेप्ट था जो लास्ट वाले लेक्चर में मैंने आपको बताया था, शायद नहीं बताया था इतनी अच्छी, इतनी अच्छे तरीके से, बट अभी आप लोगों को समझ में आ गया होगा, सही बात है। अच्छा, आप लोग ने क्या क्या सीखा यहाँ पे? ये जो छोटे छोटे स्ट्रक्चर है इनको साइनेप्टिक क्लिफ्ट बोलते हैं, सॉरी साइनेप्टिक वेसल्स कहते हैं। बात करें हम लोग साइनेप्स की, आखिरकार ये साइनेप्स क्या होता है? बहुत सारे बच्चों को यह लगता है सर कि इन दोनों न्यूरॉन्स के बीच का जो खाली स्पेस है ना, इसी को साइनेप्स कहते हैं। बहुत सारे बच्चों को लगता है कि इस दोनों के, इन दोनों के बीच के जो खाली स्पेस है इसको साइनेप्स कहते हैं। एक्चुअल में ऐसा नहीं है, साइनेप्स कुछ चीजों से मिलकर बनता है। ध्यान से सुनेंगे, ध्यान से सुनेंगे, समझेंगे, ठीक है। सुनो, सबसे पहली अगर हम लोग बात करें तो सबसे पहली अगर हम लोग बात करें तो यहां पे देखो, ये वाला जो मेम्ब्रेन है, जो मेम्ब्रेन दिख रही है, जो सबसे आउटर मेम्ब्रेन है इस एक्सॉन के टर्मिनल की, इस एक्सॉन के टर्मिनल की बच्चों, ये जो आउटर मेम्ब्रेन है जो मैंने ब्लू कलर से बनाई है, this membrane is known as pre synaptic membrane, ठीक है। इस मेम्ब्रेन को हम लोग क्या बोलते हैं, this membrane is known as प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन, समझ रहे हो? प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन मतलब साइनेप्स से पहले it is a pre synaptic membrane. अच्छा, ये जो खाली स्पेस है, जो आपको लगता है कि ये साइनेप्स होना चाहिए, जो खाली स्पेस है यहां से लेके यहां तक, इस खाली स्पेस को हम लोग कहते हैं साइनेप्टिक क्लेफ्ट, ठीक है। इसे हम लोग क्या बोलते हैं? It is a synaptic cleft, समझ रहे हो, ठीक है। It is the synaptic cleft, clear है। उसके बाद ये जो डेंड्राइट्स की बाहर वाली मेम्ब्रेन है, ये वाली, ये जो डेंड्राइट्स की ये वाली जो बाहर वाली मेम्ब्रेन है ना बच्चों, इसे हम लोग कहते हैं पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन। ये प्री वाली थी, ये वाली प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन थी, तो ये कौन सी है? It is a post synaptic membrane, ठीक है। कहां लिखें, जगह ही नहीं है बच्चों, देखो यहां लिखते हैं, it is a post synaptic membrane, सही है। तो अभी हम लोग ने क्या क्या पढ़ा, अभी मैंने आप लोग कितनी चीजें बताई, देखो ये अलग है, हाँ? अभी मैंने आप लोग कितनी चीजें बताई, मैंने आपको तीन चीजें नई नई बताई है। मैंने क्या बोला कि आपका ये जो एक्सॉन का टर्मिनल है, जहां पे आपके साइनेप्टिक वेसल्स प्रेजेंट होते हैं ना, वहां पे जो बाहर वाली मेम्ब्रेन है, इस एक्सॉन की बाहर वाली जो मेम्ब्रेन है, इस बाहर वाली मेम्ब्रेन को हम लोग कहते हैं प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन, ठीक है। इसे हम लोग क्या बोल रहे हैं, प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन। उसके बाद ये जो गैप है, ये जो वाला जो गैप है जहां पे आपका हम लोग कह सकते हैं न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज हो रहा है, इस गैप को हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों, साइनेप्टिक क्लेफ्ट, ठीक है। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, साइनेप्टिक क्लेफ्ट। ये आपका साइनेप्टिक क्लेफ्ट है, सही है। और ये वाली जो मेम्ब्रेन है जो इस डेंड्राइट के ऊपर लगी हुई है, समझ रहे हो, इसे हम लोग कहते हैं it is a post synaptic membrane. तो इन तीनों को मिलाकर हम लोग कहते हैं it is a synapse, समझ में आई बात? इन तीनों चीजों को मिलाकर साइनेप्स कहा जाता है। Do you understand? क्या बोला मैंने, what is the synapse? अगर सिर्फ आपसे पूछा गया what is the synapse, तो साइनेप्स बच्चों आपको बताना है कि सर साइनेप्स तीन चीजों से मिलकर बना हुआ है। सबसे पहला है प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन, सही बात है, प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन। दूसरी चीज है साइनेप्टिक क्लेफ्ट, ठीक है, क्लेफ्ट की स्पेलिंग एक बार चेक कर लेना, एक बार क्लेफ्ट की स्पेलिंग चेक कर लेना, ठीक है, साइनेप्टिक क्लेफ्ट, सही है। और थर्ड चीज है it is a synaptic sorry post synaptic membrane, समझ रहे हो? तो इन तीनों चीजों को मिलाकर कौन बनता है, आपका साइनैप्स बनता है। तो अगली बार अगर आपसे कोई पूछे कि साइनैप्स क्या होता है, तो आपको बताना है sir synapse is constitute of three things, First one is pre synaptic membrane, second one is synaptic cleft and the third one is post synaptic membrane. Clear है? इन तीनों चीजों को मिलाकर आपका साइनेप्स कहलाया जाता है। सो I hope आप लोग को साइनेप्स क्या होता है और आ, कैसे फॉर्म होता है, कहां पे फॉर्म होता है, वो समझ में आ गया होगा। I hope आपको ये ये चीजें समझ में आ गई, ठीक है। और कैसे आपका एक इंपल्स, एक न्यूरॉन का इंपल्स दूसरे न्यूरॉन के इंपल्स में जा रहा है, सही बात है। अब इसके ऊपर तो वापस कोई कॉकरोच नहीं बैठेगा ना आके, आपके पूरे बॉडी पर कॉकरोच तो नहीं बैठेगा आके सारे न्यूरॉन पे, कहीं एक ही पे बैठा था तो यहाँ पे मैकेनिकल गेटेड चैनल एक्टिव हुआ था, पर यहाँ पे हमें कोई दूसरा चैनल एक्टिव करना पड़ेगा, that is nothing but your ligand gated channel या फिर लाइगेंड गेटेड चैनल। क्लियर है, समझ में आ गया? तो साइनेप्स समझ में आ गया, what is synapse. ये आपकी pre synaptic membrane, this is this space is known as synaptic cleft, and ये जो ये वाली मेम्ब्रेन है it is a synaptic post synaptic membrane, सही है। तो इन तीनों चीजों को मिलाकर, इसे, इसे और इसे, तीनों चीजों को मिलाकर हम लोग क्या कहते हैं, it is a synapse, सही है, जो मैंने यहाँ पे आप लोग को ऑलरेडी लिखकर दे दिया। तो इसे एक बार नोट डाउन जरूर से कर लो, स्क्रीनशॉट जरूर से ले लेना, ठीक है। चलेगा चलेगा, let's move. Next is types of synapse, ठीक है। दो प्रकार के साइनेप्स हम लोग को देखने के लिए मिलते हैं, आ जाओ दोनों पढ़ लेते हैं। एक होता है बच्चों केमिकल साइनेप्स, ठीक है, और another one is electrical synapse. दो चीजें होती हैं, एक आपका केमिकल साइनेप्स और एक होता है इलेक्ट्रिकल साइनेप्स। अभी जो हम लोग ने पढ़ा, अभी जो हम लोग ने पढ़ा वो इलेक्ट्रिकल साइनेप्स का एग्जांपल था। क्या था अभी हम लोग ने पढ़ा? हम लोग ने पढ़ा है कोई एक एक्सॉन है, सही है, ये उसका सेल बॉडी है, ठीक है, सेल बॉडी के बाद ये उसका एक्सॉन का टर्मिनल है, ये इसके एक्सॉन्स है, सही है। तो क्या मैंने बोला था, यहां से आपका जो भी इलेक्ट्रिकल सिग्नल है वो ट्रांसफर होगा। देखो यहाँ पे जो सिग्नल ट्रांसफर होता है वो इलेक्ट्रिकल फॉर्म में होता है, सही बात है, क्योंकि क्या हो रहा है, मूवमेंट ऑफ आयंस हो रहे हैं, इसके अंदर आयंस मूव होते हैं ना बच्चों, सोडियम मूव होता है, पोटेशियम मूव होता है, कैल्शियम मूव होता है, तो मूवमेंट ऑफ आयन को ही हम लोग कहते हैं कि it is a electricity, सही है। तो इसके अंदर जो भी मूवमेंट हो रहा है वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल है, वो कौन सा सिग्नल है, इलेक्ट्रिकल सिग्नल। लेकिन लास्ट में क्या होता था, लास्ट में ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल, ये जो एक्सॉन है, ये क्या रिलीज कर देता है, यहां से कुछ केमिकल्स रिलीज कर रहा था, जिसे हम लोग क्या बोल रहे थे, neurotransmitter. So neurotransmitter is nothing but a chemical, सही है। और उसके बाद यहाँ पे एक दूसरा एक्सॉन लगा हुआ रहेगा, यहाँ पे दूसरा एक्सॉन लगा हुआ रहेगा, सही है। और ये क्या करेगा, यहाँ से इस यहाँ से लिगेंड गेटेड चैनल के थ्रू यहाँ से वापस इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट हो जाएगा, समझ रहे हो। तो पहले इलेक्ट्रिकल सिग्नल, बीच में केमिकल सिग्नल, फिर इलेक्ट्रिकल सिग्नल, इस टाइप के साइनैप्स को हम लोग कहते हैं बच्चों केमिकल साइनैप्स। अब देखो केमिकल साइनैप्स ये क्यों कहा जा रहा है, क्योंकि जहां पे साइनैप्स बन रहा है जहां पे आपका साइनेप्स बन रहा है वहां पे केमिकल प्रेजेंट है, देख रहे हो। हम लोग बात किसी नर्व की नहीं कर रहे हैं, हम लोग बात किसी न्यूरॉन की नहीं कर रहे हैं, हम लोग बात कर रहे हैं साइनेप्स की। तो अगर आप साइनेप्स को देखो तो यहां पे कौन प्रेजेंट है, केमिकल्स प्रेजेंट है, that is nothing but a neurotransmitter. सही बात है। अगर आप इसके भी लास्ट में देखोगे तो यहां से क्या रिलीज हो जाएगा, न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज हो जाएगा। तो अगर आपके साइनेप्स वाले रीजन में, अगर आपके साइनेप्स वाले रीजन में क्या प्रेजेंट है, केमिकल्स प्रेजेंट है, यानी न्यूरोट्रांसमीटर प्रेजेंट है, तो ऐसे टाइप ऑफ साइनेप्स को हम लोग क्या कहेंगे, that is chemical synapse. ठीक है, ऐसे चीज को हम लोग क्या बोलेंगे, it is a chemical synapse. ठीक है, next is the electrical synapse. Electrical synapse क्या होता है भाई, कुछ नहीं है, एकदम सिंपल है, इलेक्ट्रिकल साइनेप्स। ठीक है, अगर मैं इलेक्ट्रिकल साइनेप्स की बात करूं तो मान लो यहां पे एक न्यूरॉन है, ये डेंड्राइट्स हैं, कुछ अजीब से बन गए बट कोई बात नहीं, हमें पढ़ना है सिर्फ। ठीक है, और ये इसके एक्सॉन्स हैं, समझ रहे हो। सिमिलरली यहाँ पे इसके दूसरे डेंड्राइट्स हैं, ऐसे, these are the dendrites, और यहाँ पे इसके एक्सॉन होगा, यहाँ पे आगे चल के इसका एक्सॉन और इसका एक्सॉन का टर्मिनल होगा। सही बात है। ये आपका साइनेप्स वाला हिस्सा है जिसके अंदर आपका pre pre synaptic membrane, synaptic cleft और आपका पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन आ रहा है। This is the synapse. सही बात है। अब इस साइनेप्स में अभी तक हम लोग ने क्या देखा था कि न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज हो रहा था तो वो केमिकल टाइप था, बट कुछ कुछ साइनेप्स के बीच में बच्चों डायरेक्टली गैप जंक्शन लगे हुए रहते हैं, समझ रहे हो, मतलब डायरेक्टली यहां से ऐसे गैप जंक्शन लगे हुए, यहां से डायरेक्टली कनेक्टेड है, इतना अच्छा नहीं बना, यहां से ऐसे डायरेक्टली कनेक्टेड है, समझ रहे हो, यहां से ऐसे डायरेक्टली कनेक्टेड है, तो मतलब यहां पे कोई भी न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज नहीं होगा। यहां पे डायरेक्टली जो भी सोडियम, जो भी सोडियम इसके अंदर आ रहा था, जो भी सोडियम इसके अंदर ट्रैवल कर रहा था, वो डायरेक्टली इन गैप जंक्शंस के थ्रू इधर चला जाएगा, समझ रहे हो, गैप जंक्शन के थ्रू वो कहां चला जाएगा, इस तरफ चला जाएगा। तो मतलब यहां पे सिर्फ इलेक्ट्रिकल सिग्नल ही पास हो रहे हैं। इसके साइनेप्स में अगर आप देखोगे तो इसके साइनेप्स में कौन से सिग्नल पास हो रहे हैं, इलेक्ट्रिकल सिग्नल पास हो रहे हैं, मतलब आयंस मूव कर रहे हैं बच्चों। और अगर आप अगर आप इसके साइनेप्स में देखोगे, कहां गया, अगर आप इसके साइनेप्स में देखोगे तो यहां पे केमिकल सिग्नल ट्रांसपोर्ट हो रहे हैं, that's why it is a chemical synapse. पर इसके साइनेप्स वाले रीजन में क्या पास हो रहा है, इलेक्ट्रिकल सिग्नल पास हो रहा है, that's why it is a electrical synapse. Clear है, क्लियर है, समझ में आई बात? ठीक है, तो वापस बता दूं, देखो साइनेप्स क्या होता है। साइनेप्स मैंने आप लोगों को बताया तीन चीजों से मिलकर बनता है, एक प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन, एक आपका साइनेप्टिक क्लेफ्ट और एक आपका पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन। सही बात है। साइनेप्स दो प्रकार के हैं, एक आपका इलेक्ट्रिकल साइनेप्स और एक आपका क्या है, केमिकल साइनेप्स। केमिकल साइनेप्स क्या है, अगर आपके साइनेप्स वाले रीजन में न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज हो रहा है, केमिकल्स रिलीज हो रहे हैं, सही बात है, तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, it is a chemical synapse. वहीं अगर आपके साइनेप्स वाले रीजन में सीधा एक गैप जंक्शन लगा हुआ है और सीधा इलेक्ट्रिकल सिग्नल पास हो रहा है, मतलब सीधा सोडियम पास हो गया, सीधा पोटेशियम पास हो गया, मतलब आयंस पास हुए ना, आयंस मतलब क्या, electricity, movement of ion is nothing but your electricity. तो इसका मतलब यहाँ पे डायरेक्टली क्या हो रहे हैं, इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स का कन्वर्जन देखने के लिए मिल रहा है, सही बात है। सो, इसे हम लोग क्या कहेंगे, it is a electrical synapse. इसे हम लोग क्या कहेंगे बच्चों, it is nothing but your electrical synapse. समझा? समझा? चलो वेरी गुड, नेक्स्ट चलते हैं। Next is the saltatory, sorry saltatory conduction, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे अपना सैल्टेटोरी कंडक्शन। आ जाओ देखते हैं क्या होता है। देखो मान लो मैंने थोड़ा अजीब ही बना दिया, मान लो this is the dendrites, मान लो this is the dendrites, सही है। और यहां से निकला हुआ है एक्सॉन, यहां से निकला हुआ है एक्सॉन, और यहाँ पे क्या प्रेजेंट है इसके एक्सॉन के टर्मिनल, सही है। अब याद करो लेक्चर नंबर वन या लेक्चर नंबर टू में मैंने आपको पढ़ाया था कि यहाँ पे इसके बीच बीच में, ठीक है, इसके बीच बीच में यहाँ पे कुछ व्हाइट कलर का लिक्विड पड़ा हुआ रहता है, याद है, जिसे हम लोग माइलिन शीथ कहते हैं। यहाँ पे ऐसे याद करो, श्वान सेल का बना हुआ रहता है, पढ़ाया था मैंने आप लोगों को, ठीक है। This is nothing but your myelin sheath, this is nothing but your myelin sheath, ठीक है। तो ये भी आपका माइलिन शीथ है, ये भी आपका माइलिन शीथ है, सही बात है। अगर माइलिन शीथ प्रेजेंट होगा, ठीक है, अगर आपका माइलिन शीथ प्रेजेंट होगा बच्चों आपके न्यूरॉन पे, ठीक है, उस टाइम पे कंडक्शन कैसे होगा, उस टाइम पे नर्व इंपल्स कैसे कंडक्ट होगी, वो हम लोग को जानना है। अब देखो हमें पता है कि माइलिन शीथ पे कुछ गैप्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, there are some nodes, there are some gaps which are known as node of Ranvier, node of Ranvier, सही बात है, नोड ऑफ रैनवीर प्रेजेंट होता है कहां पे, आपके इन दो दो माइलिन शीथ के बीच में, सही है। तो कैसे न्यूरोट्रांसमीटर ट्रांसफर होंगे, देखो ध्यान से सुनो। मान लो यहां से आपका कोई कॉकरोच बैठा, सिमिलरली वही एग्जांपल, ठीक है, यहाँ पे कोई कॉकरोच बैठा था, सही है। अब जैसे ही यहाँ पे बहुत सारा सोडियम आया because of the mechanical gated channel, सही है। अब देखो होता क्या है कि जहां जहां पे माइलिन शीथ प्रेजेंट होते हैं वहां वहां पे कोई भी वोल्टेज गेटेड चैनल या फिर कोई भी गेटेड चैनल प्रेजेंट नहीं होता, सही बात है। तो मतलब यहां पे कोई भी पोलराइजेशन डीपोलराइजेशन नहीं होने वाली, सही बात है। तो मतलब आपका जो Na है वो यहां पे पोलराइज हुआ और वो डायरेक्टली यहां के थ्रू से ट्रेवल कर जाएगा और यहां पे पहुंच जाएगा, समझ रहे हो। तो ये जो खाली जगह है, ये वाला जो नोड ऑफ रैनवीर है, यहां पे पोलराइजेशन डीपोलराइजेशन होगी और उसके बाद ये वापस इसके थ्रू कन्वर्ट, ये देखो इसके थ्रू वापस ट्रेवल हो जाएगा और ये यहां पहुंच जाएगा, समझ रहे हो। तो अगर माइलिन शीथ रखा रहेगा बच्चों, अगर माइलिन शीथ रहेगा तो आपका जो भी डीपोलराइजेशन रिपोलराइजेशन का रेट है वो बहुत ही ज्यादा फास्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि बीच बीच पे एक्सॉन में आपको करना ही नहीं है, सही है। यहाँ पे कोई भी वोल्टेज गेटेड चैनल प्रेजेंट ही नहीं है, कोई भी गेटेड चैनल प्रेजेंट ही नहीं है, तो मतलब जो भी आपका सोडियम है वो डायरेक्टली इस माइलिन शीथ के थ्रू ट्रेवल हो जाएगा कहां पे, जहां पे आपके नोड ऑफ रैनवीर प्रेजेंट है, और वहीं पे डीपोलराइजेशन रिपोलराइजेशन देखने के लिए हम लोग को मिलेगी, सही बात है। सिमिलरली यहां पे तो इससे होता क्या है, इससे आपका जो भी सिग्नल है वो बहुत ही फास्ट मूव होता है as compare to the normal. जो नॉर्मली मूव हो रहा था ना उससे बहुत ही ज्यादा फास्ट मूव होता है इस कंडीशन में। इस मूवमेंट को, इस कंडीशन, इस कंडक्शन को बच्चों हम लोग सैल्टेटरी कंडीशन कहते हैं। समझ में आई बात? समझ में आई बात? ठीक है, आई होप आप लोगों को इतनी चीजें समझ में आ गई होंगी। नेक्स्ट आ जाओ। नेक्स्ट एक बहुत ही छोटा टॉपिक है, एक छोटा सा टॉपिक है बच्चों, रिफ्रैक्टरी पीरियड क्या होता है। देखो रिफ्रैक्टरी पीरियड, रिफ्रैक्टरी पीरियड क्या होता है? मान लो दिस इज द एक्सॉन, ठीक है, मान लो इट इज द एक्सॉन, ये वाला आपका एक्सॉन है, ये आपके डेंड्राइट्स, this are the axon, सही बात है। अब देखो मैंने आपको बताया था इसको हम लोग ए पार्ट ले लेते हैं, इसको बी पार्ट ले लेते थे, इसको सी पार्ट ले लेते थे, सही है। और यहाँ पे सबसे पहले क्या होता था, यहाँ से सोडियम एंटर करता था, तो यहाँ पे सबसे पहले डीपोलराइजेशन शुरू होता था, माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट जो था वो माइनस सिक्सटी, माइनस फिफ्टी ऐसे होने लगता था, जिसकी वजह से यहाँ पे डीपोलराइजेशन शुरू हो जाती थी, सही है। और उसके बाद ये वापस रिपोलराइज हो जाता था और ये डीपोलराइजेशन आगे बढ़ जाती थी, सही बात है। अब यहाँ पे रिपोलराइजेशन होगा और ये वाली कंडीशन क्या हो गई, नॉर्मल हो गई। तो कुछ टाइम ऐसा होगा बच्चों, कुछ ऐसा टाइम होगा, कुछ ऐसा पीरियड होगा जिसमें आपका ये न्यूरॉन रेस्ट करेगा और वापस कोई सिग्नल नहीं लेगा। जैसे मान लो अभी इसका रिपोलराइजेशन हुआ है, मान लो अभी इसका रिपोलराइजेशन हुआ है और जो सोडियम है वो यहाँ ट्रेवल आ गया, यहाँ पे आ गया, सही बात है। तो अब ये ना नॉर्मल स्टेट में आ गया ना, क्या ये वापस सिग्नल लेगा क्या? नहीं लेगा। जब तक ये सोडियम यहां से बाहर नहीं निकल जाता तब तक ये वापस सिग्नल नहीं लेगा। समझ में आई बात? तो वो टाइम बच्चों, वो पीरियड, वो टाइम जब आपका न्यूरॉन वापस कोई सिग्नल लेता नहीं है, कुछ रिलैक्स करता है कुछ टाइम पे, रिलैक्सिंग पीरियड हम लोग बोलते हैं, ऐसे टाइम को हम लोग क्या बोलते हैं, it is a refractory period, ठीक है। इस चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, रिफ्रैक्टरी पीरियड। रिफ्रैक्टरी पीरियड मतलब समझा, it is nothing but your, it is nothing but your ऐसा टाइम जहां पे आपका डीपोलराइजेशन और रिपोलराइजेशन नहीं हो रहा, सही है। ऐसा टाइम जहां पे आपका डीपोलराइजेशन नहीं, रिपोलराइजेशन नहीं हो रहा वापस, क्योंकि वो एक बार अभी होके गया है, अभी आपका जो आपका सेल क्या है वो क्या है, थोड़ा सा स्टिल हो गया है, मैनेज हो गया है, सही बात है। तो कुछ टाइम के लिए आपका वापस रिपोलराइजेशन डिपोलराइजेशन नहीं होगा, उस टाइम को हम लोग क्या कहेंगे, it is a refractory period, सही है। तो आई होप आप लोग को रिफ्रैक्टरी पीरियड समझ में आ गया, साइनैप्स समझ में आ गया, टाइप्स ऑफ साइनैप्स समझ में आ गया, सही है। आई होप आप लोगों को इतनी चीजें समझ में आ गई होंगी, छोटी छोटी चीजें थी, ठीक है। नेक्स्ट बच्चों हम लोग पढ़ते हैं। अब देखो आपका जितना भी नर्व वाला टॉपिक था वो सब खत्म हो गया है। अब यहां से हम लोग पढ़ेंगे हमारे ब्रेन की तरफ, ठीक है। अब यहां से हम लोग मेन फोकस करेंगे हमारे ब्रेन की तरफ। ब्रेन में भी आई गेस एक लेक्चर और लगेगा, उसके बाद ब्रेन भी हो जाएगा आपका, और कुछ छोटे छोटे है ईयर्स के बारे में है, आईज के बारे में है, वो सब भी हम लोग को देखना है। चलिए बात, चलो ब्रेन की बात हम लोग शुरू करते हैं। ब्रेन आप लोग को जैसा कि पता है, brain is a part of central nervous system, ठीक है। ब्रेन किसका पार्ट है? सेंट्रल नर्वस सिस्टम का पार्ट है। अगर मैं ब्रेन को बात, ब्रेन की बात करूं तो ब्रेन आपका तीन पार्ट में डिवाइडेड है। Brain is divided into three part. सबसे पहला होता है बच्चों फोर ब्रेन, ठीक है, सबसे पहला पार्ट है नथिंग बट योर फोर ब्रेन, ठीक है। फिर आता है हमारा मिड ब्रेन, सही है, और लास्ट है हमारा हाइंड ब्रेन। अब इसका मतलब क्या है, देखो फोर ब्रेन मतलब क्या, जो ब्रेन का हिस्सा आपके आगे की तरफ है, जैसे ये वाला पूरा हिस्सा है ना, ये पूरा का पूरा हिस्सा किसके अंदर इंक्लूड करता है, फोर ब्रेन के अंदर। जो भी आप ब्रेन का जब भी आप फोटो देखे रहोगे तो उसमें आप लोगों को फोल्डिंग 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 दिखती होगी ना, व्हाइट कलर की, फ्लैशी व्हाइट कलर की, वो सब क्या है, this are include in the fore brain. Actual में फोर ब्रेन सबसे बड़ा हिस्सा होता है आपके ब्रेन का, सही है। उसके बाद आपका आता है मिड ब्रेन। मिड ब्रेन बहुत ही छोटू सा होता है, ठीक है, एक बॉक्स लाइक जैसा स्ट्रक्चर होता है, बहुत ही छोटू सा। और लास्ट में आता है आपका बच्चों हाइंड ब्रेन। हाइंड ब्रेन जो पीछे वाला हिस्सा होता है, जिसके अंदर आपके medulla oblongata, pons varolii, cerebellum include होता है, वो सब किसके अंदर इंक्लूड हो आपके हाइंड ब्रेन में, सही बात है। तो आपका जो ब्रेन है उसकी क्लासिफिकेशन अगर हम लोग देखें तो आपका ब्रेन टोटली तीन पार्ट में डिवाइड हो रहा है, सही है। कौन कौन से पार्ट पार्ट है, एक है आपका फोर ब्रेन, एक है आपका मिड ब्रेन और एक है आपका हाइंड ब्रेन, सही है। अब अगर मैं बात करूं बच्चों तो आपका फोर ब्रेन दो पार्ट में डिवाइड होता है, मतलब दो पार्ट है आपके फोर ब्रेन की, एक है सेरिब्रम, ठीक है, एक है आपका सेरिब्रम और एक है डायन्सोफिलॉन। डायन्सोफिलॉन, समझ में आ रही बात, ठीक है। डायन्सोफिलॉन आपका एक पार्ट पढ़ाऊंगा जब मैं आप लोगों को स्ट्रक्चर बताऊंगा तो सब समझाऊंगा कौन सी चीज कहां पे, अभी सिर्फ इतना दिमाग में रख लो, ठीक है। ब्रेन तीन पार्ट होते हैं, एक आपका फोर ब्रेन, एक आपका मिड ब्रेन और एक आपका हाइंड ब्रेन, क्लियर है। उसके बाद आपका जो फोर ब्रेन है बच्चों वो दो पार्ट में बटा हुआ है, एक है आपका सेरिब्रम और एक है आपका डाइंसोफिलॉन, सही है, दो पार्ट हो गए। डाइंसोफिलॉन के अंदर और भी चीजें आती है, एपिथैलेमस, थैलेमस, हाइपोथैलेमस, वो सब सारी चीजें डाइंसोफिलॉन के अंदर आती है, सही है। तो वो, वो मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा जब मैं आप लोगों को स्ट्रक्चर बना के दिखाऊंगा ब्रेन का, सही बात है। उसके बाद अगर मैं बात करूं बच्चों, एक बहुत ही छोटा सा पार्ट होता है मिड ब्रेन, बट बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, इसका भी मैं आप लोग कहानी बात सुनाऊंगा। और लास्ट है हमारा हाइंड ब्रेन। अब हाइंड ब्रेन भी आपका बच्चों तीन होते हैं, तीन छोटे छोटे पार्ट्स में ये भी डिवाइडेड हैं। सबसे पहला है आपका बच्चों मेडुला ऑब्लोंगेटा, समझ रहे हो, मेडुला ऑब्लोंगेटा, या फिर इसको नॉर्मली मेडुला भी बोल देते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं, ठीक है। एक है पॉन्स वेरुलाई, समझ रहे हो, ठीक है, या फिर इसको पॉन्स भी बोल देते हैं हम लोग, कोई बात नहीं, नहीं लिखोगे तो भी चलेगा, ठीक है। एक है आपका मेडुला ऑब्लोंगेटा, एक है पॉन्स, और लास्ट है आपका बच्चों सेरिबेलम, समझ रहे हो, ठीक है। तो आप लोग देख रहे होगे कि एक है सेरिब्रम, एक है सेरिबेलम, थोड़ा का दोनों का नाम थोड़ा थोड़ा सा ऑलमोस्ट सेम है, सही है। तो आपका जो सेरिब्रम है it is the बोल सकते हैं largest part of your brain. And second number पे लार्जेस्ट कौन है आपका? सेरिबेलम, ठीक है। आपके सेरिब्रम के दो हेमिस्फीयर होते हैं। अगर आप लोग ब्रेन को टॉप व्यू से देखोगे ना तो एक आपको ऐसा दिखेगा और एक आपको दूसरा हेमिस्फीयर ऐसा दिखेगा, समझ रहे हो? तो it is hemisphere number one, hemisphere number two, दो सेरिब्रल के आपको पार्ट देखने के लिए मिलेंगे। सिमिलरली आपको सेरिबेलम के भी दो हेमिस्फीयर देखने के लिए मिलते हैं, समझ रहे हो? तो थोड़ा बहुत सिमिलरिटीज है दोनों में, पर मैं पढ़ाऊंगा आप लोग को, ठीक है। तो आपका जो सेरिब्रम है वो फोर ब्रेन का पार्ट है, आपका जो सेरिबेलम है वो हाइंड ब्रेन का पार्ट है, समझ में आई बात, ठीक है। सो I hope आप लोग क्लासिफिकेशन समझो। क्लासिफिकेशन में क्या देखा हम लोग ने, ब्रेन जो है आपका बच्चों वो तीन पार्ट में डिवाइड होता है। एक है आपका फोर ब्रेन, जो कि आगे वाला, फोर मतलब क्या आगे साइड वाले फोर ब्रेन। दूसरा है मिड ब्रेन, ठीक है, मिड ब्रेन के अंदर कोई क्लासिफिकेशन नहीं है, इसका क्लासिफिकेशन नहीं पढ़ना है हम लोग को। और लास्ट अपना हाइंड ब्रेन, सही है। फोर ब्रेन की बात करूं तो फोर ब्रेन में जो सबसे बड़ा पार्ट है that is nothing but your cerebrum, and second part is your diencephalon. Diencephalon के अंदर तीन चीज आती है, पढ़ाऊंगा मैं आप लोगों को डायग्राम के साथ। उसके बाद मिड ब्रेन के अंदर कोई पार्ट नहीं है। हाइंड ब्रेन की बात करें तो एक है मेडुला ऑब्लोंगेटा, एक है पॉन्स वेरुला और एक है आपका सेरिबेलम। इतना समझ में आ गया, ठीक है, इतना I hope आप लोग समझ में आ गया होगा, क्लियर है। तो इसका जब हम लोग डायग्राम पढ़ेंगे तो मैं आप लोगों को सारी चीजें एक एक करके बताऊंगा, सही है। सो आज के लेक्चर को इतना ही रखते हैं, ठीक है। I hope आप लोगों को लेक्चर पसंद आया होगा। I hope आप लोगों को जितनी चीजें मैंने आपको बताई हैं वो चीज समझ में आई होंगी। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग ब्रेन को और थोड़ा सा डीपली स्टडी करेंगे, ब्रेन की कवरिंग्स पढ़ेंगे, सही है। ब्रेन के अंदर कौन कौन सी चीजें होती है, कहां कहां पे क्या क्या सिचुएटेड होता है वो समझेंगे। और उसके बाद ब्रेन में कौन से एरिया का क्या फंक्शन है, ऑल्फैक्टरी लोब्स, ऑसिपिटल लोब्स, ये सब चीजें जो है वो मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश करूंगा हमारे नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। सो I hope आप लोगों को ये वाला लेक्चर पसंद आया होगा, मजा आया होगा, सही है। जितनी भी चीजें आप लोगों को पढ़ी है वो सब आप लोग को सीख कर मजा आया होगा, सही बात है। तो लेक्चर को लाइक जरूर से कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नया आया हो तो सब्सक्राइब जरूर से करके रहना, ठीक है। चैनल पर नए हो तो आ, मैंने बताया आप लोगों को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को भी ऑल पे सेट कर दो, और हमारे पिछले वीडियोस अगर आपने नहीं देखे तो जरूर से देख लेना, बहुत अच्छे अच्छे इंटरेस्टिंग वीडियोस हम लोगों ने बनाए हुए हैं, सही है। सो मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए कीप स्टडिंग।